मेरा नाम है त्रिविक्रमदास पालक है मैं नोकरी करता हूँ यहाँ पर एक हाड़वेर और प्लावड के दुकान में मैं आपका भोत बार प्रवचन टिवी पर देख चुका हूँ बहुत आनन्द भी आता है आक्सर आपका जो प्रवचन रहता है जो हिंदू का जो आता है आप वेदों से देते हैं यहाँ जो भी वेदों से कंपनेजन करते हैं लेकिन हमारे जो वेद है वो आकसर जो है वो सोर्ग यानि जन्नप तक ज्यादा करके यह करते हैं लेकिन उसके आगे अगर हिंदु में अगर हम लोग जाएंगे अगर सही में हिंदु भी नहीं बोलते हैं हम सानातन धर्म कहते हैं जैसे आपने अभी व्यक्या किया था नदी जैसे Bible का, अपनी, Islam का ये है, Quran है तो इसी तरह हमारा भगवत कीता है और जो भगवान के बारे में जानना है याँनि आल्ला के बारे में जानना है तो अगर हमारा है तो भगवतम है तो भगवतम से हम लोग हमारा चलता है सब कुछ अगर ये है वेद तो हमको स्वर्ख तक जाने के लिए है लेकिन हमारा जो भागवतम है वो अल्ला तक जाने के पोच्छ तक है यानि अल्ला को हम सामने सामने देखके उनकी सेवा करने के लिए है तो जो अभी आपने जो भी बोले थे जो जो अवदियाता अभी कर रहे थे आवरत के बारे में, माताजी लोगों के बारे में, तो हमारे भगवत गीता में भी लिखा है कि आवरत को भगाता है तो उसको मार दीजिए, ऐसा नहीं है कि आपके इसमें, सब में एक ही जैसा है, और आपका प्रवचन मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा, कि आपने जो कहा, जो लिखा गाया और किताब के मुताबित चले, तो बहुत आदमी सुकी रहता है, बाकी तो मैं और कुछ सवल, कुछ परसिनल पूछना चाहता हूँ बाद में, मैं आपको मिलके सबकर पूछूँगा, सबके सामने नहीं पूछ सकता, लेकिन आपका प्रवचन सुनके मुझे बहुत आनंदा है, हमारे हिंदू भाई ने कहा है, कि वो काफी मेरे तकरीर देखते हैं टीवी पे, और प्रसन होते हैं, खुसुसां जब मैं हिंदू धर्म के बारे में कहता हूँ, और वो कहते हैं कि वो सनातन धर्म को मानते है, और सनातन धर्म में भी, आपको शायद यह पता होगा, कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है, वेध है, भगवत गीता सनातन धर्म, अगर आप पढ़ेंगे आरिया समाज आप आरिया समाज़ जीए सनातन धर्म में बोज से किसा मैं आप कोई इसकौन से मैं इसकौन मिलकुल इसकौन हरे रामा हरे कृष्णा इसकौन ठीक है तो इसकौन का तथकरा करता हूँ मैं गया था एक बार कलकता में और कलकता में तक्रीर थी मेरी उस वक्ष बारिश आती है बारिश तो हो गई लेकिन मेरे साथ आने वालते स्कॉन के हेड कलकता के हम लोग दोनों जाते एक वैन में मैनेटी वैन मतलब जो बड़े मैज़ान में हैं तो माशाला मैदान के बाजों में काफी बिल्डिंग है तो बड़े मैदान में प्रोग्राम होता है तो कोई green room नहीं होता है तो क्या करता है मैन लेकिया आते बस इसमें make-up room या आराम करने के लिए condition होता है तो मैस कौन के head के साथ में बेटा ता तो उन्हें वो ही बात कहीं जो आपने कहा हमाले सबसे उवल है भगवद गीता मैंने बोला ठीक है और कहें का वेद भी ठीक है तो मैंने पूछा ये भगवद गीता हिंदु धरब में दो किसम की किताब है एक है शूति, एक है स्मृति शुरुति मतलब जो भगवान की भीजिवी किताब वेद और उपनिशद उसने का बिल्कुल सही स्मिति किसे कहते तो उसने कहले लगा स्मिति कहते वो जो आदमी के लिखिवी किताब है मिसाल के तोर पे मनु स्मिति तो मैंने पूछा ये रामायनों महाबरत क्या है तो उसने कहा ये है स्मिति बेशक बिल्कुल सही जवाब था मैं भी ताले बेल मूँ तो मैंने पूछा बिल्कुल सही कहते है उपर आती है शुरुति वेदा और उपनिशद स्मिति मतलब दूसरी किताबे मनुसमिती, इतिहास मैंने पूचा ये मावारत क्या इतिहास है तो मैंने उसे पूचा गुरु जी ये बात मेरे इल्म के हिसाब से भगवत गीता एक हिस्सा है मावारत का अट्रा चैप्टर का सही है? अरे बिल्कुल सही है, आप बहुत एल्म रखते हैं मेला बेशाख तो जब भगवत गीता मावारत का हिस्सा है तो मावारत स्मिती है के शुदी है? चुब बेड़ा स्मिती है बोला तो स्मिती उपर के नीचे? तो बहुत है आपके पास दिल्म है ना? इसलिए आप जानते है हम लोग को कहते है भगवत गीता उची है लेकिन आप सही कहते है यह भगवत गीता वेद का निचोड है निचोड है लेकिन वेद उपर है खुदा की किताब है भगवत गीता इनसान की लिकी है किसके दर यह? scholars कहते हैं आपके इसकौन के गुरू भी कहीं हो लेकिन आप आम आदमी हैं आप शायद ये पेचिदा चीज़ें को जानते नहीं हम तालिब इलम हैं इसकौन नहीं हूँ तालिब इलमू तकाइब मजाइब का इस्लाम एन कमपाइटिव लिजिन का तो बेश्चा का बिल्कुछ सही कहते हैं तो मैं कहूंगा अगर वेद और भगवत गीता में टक्रावें किसकी बात मानेंगे तो बोले आम तोर पे तो हम कहते हैं हम भगवत गीता उपर है लेकिन हम सही कहते हैं कि आपका दिल में तो मैं डबल स्ट क्यूंद में बदल जाता है तू प्लस टू फोई रहता है जढ़ है वो second standard में 10 standard में two plus two वो ही रहेगा four बदलेगा नहीं तो मैं यह कहता हूँ गुरू जी से आपके संग से के आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर में सिर्फ ब्रहमन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों बाकी लोग नहीं पढ़ सकते है वेच्वियाद शूद्रा नहीं पढ़ सकता है क्यों ह उस इश्वर की हम अबादत करते हैं, जब खड़े होतें नमास के लिए, कंदे ते कंदा मिला के करते हैं, चाहिए वो फकीर या umeer या घृब, फकीर या राजा साथ में खड़ा है, तो कंदे ते कंदे मिला के खड़ा होता है, और आप आज या देखेंगे और मैं अलह्मदलिल्लह कईः बार साओा रहा गया हूं और किंग अब्दॉब Studies की दाभद पे भी गया हूं माशालेल्लह उनकी security रहती है टो सक्कूरिडी हट जाती है आप साथ में तो साथ में अल्हमदलिल्लह राजा या फकीर, अमीर या गरीब, काला या सफेद, यक्सा है